बच्चों, अब हम पढ़ेंगे चोल साम्राज्य के बारे में। अब तक हमने पढ़ा है और चोल प्रशासन के बारे में पढ़ेंगे कि आपने जो ये राजाओं के नाम सुने अभी, राजराज प्रथम, फिर राजेंद्र प्रथम और उसके बाद राजेंद्र प्रथम का बेटा राजाधिराज, है ना? आपने इन राजाओं के बारे में पढ़ा और राजाधिराज के भी बेटे का नाम आपने पढ़ लिया है। तो इन राजाओं की जो उत्तर से लेकर दक्षिण भारत तक की जो विजय है, राजेंद्र प्रथम ने गंगा नदी तक अपना साम्राज्य फैलाया और गंगकोट की उपाधि प्राप्त की, पढ़ा ना आपने? तो अब इतना अच्छा साम्राज्य उत्तर भारत तक, दक्षिण भारत तक इन्होंने अपना परचम लहराया और एक सम्राट बनकर के इन्होंने प्रशासन चलाया, तो कुछ तो अच्छा ही होगी इनके प्रशासन में। आइए आज हम इनके प्रशासन के बारे में पढ़ते हैं। इनका प्रशासन कैसा है ये देखिए। चोलों का प्रशासन ग्राम पंचायत प्रणाली के आधार पर बटा हुआ था। क्लियर हुई बात आपको? पहली लाइन में दिखी दिखी दी हुई है ये बात कि चोलों का जो प्रशासन है वो ग्राम पंचायत प्रणाली पर आधारित था। प्रशासन की सुविधा की दृष्टि से संपूर्ण चोल राज्य, संपूर्ण चोल राज्य जो है वो छह प्रांतों में बटा हुआ है। कितने प्रांतों में? छह प्रांतों में बटा हुआ है संपूर्ण चोल राज्य। और इन छह प्रांतों को क्या कहा गया है? मंडलम। क्या कहा गया है? मंडलम। ठीक है। फिर मंडलम के भी उपभाग हैं बच्चों, मंडलम के भी उपभाग जैसे कोटम, मंडलम के उपविभाग है कोटम। ठीक है, समझ में आ रहा है? छह प्रांतों में, छह प्रांतों में चोल साम्राज्य राज्य बढ़ा हुआ है, तो छह प्रांतों में बढ़ा हुआ है तो इसे मंडलम कहेंगे। ठीक है, उसके बाद मंडलम के उपविभाग है कोटम, फिर कोटम का उपविभाग है नाडु, नाडु गांव को कहते हैं, छोटी इकाई है। कुरुम, कुरुम और ठीक है, कुरुम, मंडलम, छह प्रांतों को मंडलम कहते हैं। मंडलम का उपविभाग कोटम, कोटम का उपविभाग नाडु, कुर्रम और ग्राम होते हैं। ठीक है, अभिलेखों में नाडु की सभा को नाटर कहते हैं। नाडु की जो सभा होती है, नाडु जैसे आप नाडु गांव को कहते हैं, ठीक है, जैसे तमिलनाडु सुना आपने, कुर्रम और ग्राम, ये सब कोटम के छोटे छोटे उपविभाग हैं। ठीक है, अभिलेखों में नाडु की सभा को नाटर कहते हैं और नगर की श्रेणियों को नगरतार। समझ में आया? नाडु की सभा को नाटर, नाडु की सभा को नाटर और नगर की, नगर की श्रेणियों को नगरतार, नगर की श्रेणियों को नगरतार कहा गया। गांव के प्रतिनिधि प्रतिवर्ष नियमित रूप से निर्वाचित होते हैं, यानी इनका इलेक्शन होता है गांव के प्रतिनिधियों का। ठीक है, प्रत्येक मंडल को तो प्रत्येक मंडलम को जो प्रांत है उन्हीं को मंडलम कहा गया है। तो छह प्रांत है यानी छह मंडल हो गए, तो प्रत्येक मंडल को तो स्वायत्तता, स्वायत्तता मिली है, स्वायत्तता प्राप्त थी, लेकिन राजा को नियंत्रित करने की कोई केंद्रीय विधानसभा नहीं थी। राजा स्वतंत्र था। मंडलों को तो कंट्रोल करने के लिए था, लेकिन राजा को कंट्रोल करने के लिए कोई केंद्रीय असेंबली नहीं थी, विधानसभा नहीं थी। भूमि की उपज का प्रत्येक छठा भाग, लगभग छठा भाग सरकार को लगान के रूप में मिलता था। भूमि भूमि की उपज का छठा भाग सरकार को मिलता था। लगान अनाज में या स्वर्ण मुद्राओं में दिया जाता था, ठीक है। लगान अनाज में देते थे या स्वर्ण मुद्राओं को देते थे। भूमि की उपज का छठा भाग सरकार को लगान के रूप में देना पड़ता था और वो गोल्ड या अनाज के रूप में दे सकते हैं। चोल राज्य में प्रचलित सोने का सिक्का इंपॉर्टेंट है। चोल राज्य में जो सोने का सिक्का है उसे क्या कहते हैं? कासू। क्या कहते हैं? कासू। सोने के सिक्के को चोल राज्य में का, सोने के सिक्के को कासू कहते हैं। और ये कासू जो है कितने वजन, इसका वजन होता है सोलह ओस, सोलह ओस। चोल राजाओं के पास विशाल स्थल सीमा सेना के साथ साथ मजबूती जहाजी बेड़ा भी था। चोल राजाओं ने सिंचाई की बड़ी बड़ी योजनाएँ पूरी की। तो ये आपको प्रशासन समझ में आया क्या क्या था इसमें, ये ध्यान रखना है आपको। सबसे पहले छह प्रांत है, छह प्रांतों को मंडलम कहा, फिर मंडलम को कोटम में बांटा, ठीक है। प्रांत, प्रांत मतलब राज्य होता है, ठीक है। तो छह प्रांत यानी छह राज्य, फिर कोटम मतलब जिला, और कोटम के उपविभाग तो जिले को जो है नाडु, कुर्रम और ग्राम में बांटा गया। और सबसे छोटी इकाई कौन सी है इसकी? मंडलम की सबसे छोटी इकाई है आपकी ग्राम। क्लियर हुआ? चलिए अब देखिए, नाडु जिले को कहते हैं भाई, मंडलम कोटम जिले को कहते हैं और जिले को गाँव में बांटा गया है, नाडु, कुर्रम और ग्राम, ठीक है। और नाडु की जो सभा होगी उसको नाटर कहते हैं और नगर की श्रेणियों को नगरतार कहा जाता है। और नगर के प्रतिनिधि इलेक्शन लड़ते हैं, उसी के द्वारा सेलेक्टेड होते हैं। आप ये चित्र देखिए, चोल कालीन मंदिर देखिए आप, चोल कालीन मंदिरों की इनकी विशेषता देखिए, कितनी सुंदर तरीके से पत्थरों की बारीक रूप से कटाई करके और पत्थरों पर सुंदर सुंदर डिज़ाइन बना करके छोटे छोटे आप ये देखिए गोखड़े बना रखे हैं। मंदिर की डिज़ाइन देखिए, ऊंचे ऊंचे शिखर हैं इसमें और जो है स्तंभ बना रखे हैं, उन पर कारीगरी की गई है। तो ये चोलों के मंदिर हैं, ये चोल समय के राजाओं के मंदिर हैं, जिसमें आपने सुना था राजराज प्रथम का मंदिर, राज, राज राजेश्वर या बृहदेश्वर का मंदिर शिव मंदिर है। और उस शिव मंदिर में बच्चों ये नटराज की शिव जी की मूर्ति, ये बृहदेश्वर के मंदिर की मूर्ति है, ठीक है। जो राजराज प्रथम ने जो मंदिर बनवाया ना, उस मंदिर में ये मूर्ति रखी हुई है, शिव मंदिर की नटराज की मूर्ति। क्लियर हुआ आपको? इसीलिए आपका एग्जाम का क्वेश्चन है, बृहदेश्वर का मंदिर किसने बनवाया और इस मंदिर में भगवान कौन से हैं, तो शिव जी हैं और राजराज प्रथम ने बनवाया। क्लियर? आगे देखिए, अब हम चोल कला के बारे में पढ़ लेते हैं। ये जो मूर्ति, ये जो मंदिर मैंने आपको दिखाया है, ये चोल कला के बारे में ही है।
तो चोल कला के बारे में मंदिर आपने देखा है, द्रविड़ शैली के मंदिर है ये। आ जाइए, चोल कला ने, चोलों ने पल्लवों की स्थापत्य कला को आगे बढ़ाया। ठीक है, चोलों की द्रविड़ शैली, ये मंदिर कौन सी शैली के बने हुए हैं? द्रविड़ मंदिर शैली द्रविड़ है। द्रविड़ कैसे मंदिर होते हैं? तो आप सोच रहे हो द्रविड़ मंदिर कौन सा किस टाइप का होता है? तो द्रविड़ मंदिर की विशेषताएँ देखो आप। द्रविड़ मंदिर की विशेषताएँ क्या है? सबसे पहले वर्गाकार विमान होगा, ठीक है, फिर मंडप होगा, फिर गोपुरम होगा, फिर कलापूर्ण स्तंभ होंगे, खंबे, ठीक है, और कलापूर्ण स्तंभों से युक्त वृहद सदन होंगे, बड़े बड़े सदन बैठने के लिए, सजावट के लिए पारंपरिक संयुक्त स्तंभों का होना, तो ये सब मंदिरों की विशेषता है। ये देखिए आप, वर्गाकार आकृति के ये ये आकृति जो है ना, ये ये वर्गाकार आकृति है, ठीक है, ये शिखर ऊँचे ऊँचे शिखर है, ठीक है, इसके अंदर खंबे बने हुए हैं, वर्गाकार आकृति के अलावा लंबे लंबे ऊँचे ऊँचे स्तंभ बने हुए हैं और द्रविड़ शैली कहलाती है। ये पूरी आपकी द्रविड़ शैली में बना हुआ मंदिर है, ठीक है। और बृहदेश्वर मंदिर की बात आपने सुनी है। इसके बाद देखिए राजराज प्रथम का, राजराज प्रथम का तंजोर का शिव मंदिर, राजराजेश्वर मंदिर जो है वो द्रविड़ शैली का नमूना है, जिसे बृहदेश्वर नाम से भी जानते हैं। दक्षिण भारत में नहरों की प्रणाली, नहरों की प्रणाली चोलों की देन है। चोल मंदिरों में चिदम्बरम और तंजोर के मंदिर सर्वोत्कृष्ट है। चोल युग की नटराज की शिव की कांसे की मूर्ति सर्वोत्कृष्ट मूर्ति मूर्ति मानी जाती है। ये आप देख रहे हैं चित्र में, देखो आप, ये देखिए आप, ये जो नटराज की मूर्ति आप देख रहे हैं ना, ये शिव की कांसे की मूर्ति है, कांसे की मूर्ति है और सर्वोत्कृष्ट मूर्ति है, कांसे की सर्वोत्कृष्ट मानी जाती है चोल साम्राज्य की। और मंदिरों की गोपुरम शैली, गोपुरम का मतलब होता है गोखड़े बने हुए होते हैं उसमें बैठने के लिए, तो गोपुरम गोपुरम शैली का विकास भी इसी युग में हुआ। समझ में आया आपको? फिर देखिए, अब आप समाज देख लीजिए। तंजोर का मंदिर याद रखना है, तमिलनाडु में है ये भी। और शिव जी की, नटराज की जो मूर्ति आपने देखी वो कांसे की बनी हुई है, मूर्तियाँ सर्व सर्वोत्कृष्ट मानी जाती है। समाज देखिए, चोल राजा जो है, आपने मंदिर शिव जी का देखा है, तो राजा जो है वो शैव धर्मानुयायी है। शैव धर्मानुयायी का मतलब है शिव को मानता है, शिव जी के अनुयायी है ये सारे। चोल राजा शिव जी को मानते हैं, ठीक है। राजा धीराज के अभिलेखों में आपको पता है ना, राजेंद्र प्रथम का बेटा था राजा धीराज, उसने अश्वमेघ यज्ञ करवाया था, उस लेखों में मिला है। समाज में स्त्रियाँ संपत्ति के स्वामिनी होती थी, यानी पति के बाद पत्नी, पति की संपत्ति पर पत्नी का पूर्ण अधिकार था। दास और देवदासी प्रथा भी प्रचलित थी समाज के अंदर, ठीक है। ये आप चित्र देखना चाहते हैं, इसको अच्छे से देख लीजिए। ये हुणों के आक्रमण का चित्र है, गुप्त साम्राज्य।
ठीक है, मथुरा, उज्जैन, शक, पाटलिपुत्र, लिच्छवी, पाटलिपुत्र का पुराना नाम, नया नाम पटना, और ये वाकाटक साम्राज्य, ये आपके पल्लव, मैंने आपको बोला था पल्लव के परांतक प्रथम को हराया था आदित्य आदित्य ने, याद आया? और पल्लव की राजधानी कांची है, इसके बारे में आप अभी पढ़ेंगे। और कदम्ब और गंगा, इस प्रकार ये आपका सातवाहन साम्राज्य जो है वो भी आपका यहीं पर ही है। फिर देखिए अब आपका आता है, अब आपका इसके अंतर्गत आता है साम्राज्य के अंतर्गत ये है आपका चालुक्य वंश के बारे में हम पढ़ेंगे। आपने चित्र के द्वारा समाज को पढ़ा है और अब हम पढ़ते हैं पल्लव वंश के बारे में। पल्लव, फिर चालुक्य, बाह्य आक्रमण और हूण और कुषाण, इस प्रकार आपके आएँगे। तो देखिए सबसे पहले पल्लव वंश को देख लीजिए। इस वंश के शासक का नाम, पल्लव वंश का जो शासक है उसका नाम है अर्काट, मद्रास, त्रिचुन्नापल्ली और तंजौर के आधुनिक जिलों पर राज्य करते थे। पल्लव वंश के जो शासक यानी जो राजा लोग थे वो उनका शासक जो है वो मद्रास पर, त्रिचिन्नापल्ली पर और तंजौर आपका तमिलनाडु में है, तो इन राज्यों पर पल्लवों का अधिकार था। ठीक है, शिलालेखों में पल्लव राजा का उल्लेख कांची के विष्णुगोप का मिलता है। क्या बोल रहा है ये? शिलालेखों में पहले पल्लव राजा, शिलालेखों में पहले पल्लव राजा का उल्लेख कांची के विष्णु गोप का मिलता है, कांची के विष्णु गोप का। ठीक है, पल्लवों में सिंह विष्णु छठी शताब्दी ईस्वी के उत्तरार्ध उत्तरार्ध में सिंहासन पर बैठा था। पल्लवों में सिंह सिंह विष्णु सिंह विष्णु नाम का राजा है जो छठी शताब्दी खत्म हो रही थी, उतर रही थी, उस दौरान सिंहासन पर बैठा हुआ था। और इस सिंह विष्णु के बाद में दो शताब्दियों तक पल्लवों ने राज्य किया। कुछ पल्लव राजाओं के नाम हैं, आप सुन लीजिए। दो शताब्दियों तक पल्लवों ने राज्य किया, जैसे पल्लव राजा का नाम महेंद्र वर्मा प्रथम, 600 से 25 तक इसने ईस्वी तक शासन किया, महेंद्र वर्मा प्रथम। फिर नरसिंह वर्मा प्रथम, महेंद्र वर्मा द्वितीय, परमेश्वर वर्मा, नरसिंह वर्मा द्वितीय, परमेश्वर वर्मा द्वितीय, नंदी वर्मा, नंदी वर्मा द्वितीय और अपराजित। तो ये पल्लव राजा हैं, इन पल्लव राजाओं के नाम आपने पढ़े। अब आप सुनिए कि जो महेंद्र वर्मा है, आपने सुना ना महेंद्र वर्मा प्रथम और महेंद्र वर्मा द्वितीय, ये दोनों के नाम है। तो महेंद्र वर्मा जो है उसने, वो एक वास्तु निर्माता था। क्या था? वास्तु निर्माता। उसने पत्थरों को तराश कर बहुत सारे मंदिर बनवाए महेंद्र वर्मा ने। महेंद्र वर्मा प्रथम की बात कर रहे हैं हम। महेंद्र वर्मा प्रथम ने मत विलास प्रहसन नामक एक नाटक भी लिखा।
महेंद्र वर्मा प्रथम ने मत विलास प्रहसन नामक नाटक भी लिखा और उसने महेंद्र नाम का तालाब भी बनाया। नाम से पता चल रहा है तो महेंद्र वर्मा ने ही महेंद्र तालाब बनवाया। ठीक है, उसे लगभग 610 ईस्वी में चालुक्य राजा पुलकेशन द्वितीय ने हराया महेंद्र वर्मा को। किसको? महेंद्र वर्मा प्रथम को। महेंद्र वर्मा प्रथम को जो है चालुक्यों के राजा पुलकेशन, चालुक्यों का बहुत ही शक्तिशाली पावरफुल राजा है पुलकेशन द्वितीय। और आप देखना भारत में ये चालुक्यों का सबसे महत्वपूर्ण राजा रहेगा। तो इसने द्वितीय ने जो है पावरफुल चालुक्यों के राजा ने इस महेंद्र वर्मा प्रथम को हराया। महेंद्र के पुत्र और उत्तराधिकारी नरसिंह वर्मा, फिर पुलकेशन द्वितीय जीत गया था, लेकिन आपको पता है कि पल्लवों का राजा जो है महेंद्र वर्मा, उसका बेटा आएगा और वो इनसे बदला लेगा। तो महेंद्र वर्मा का पुत्र और उसका उत्तराधिकारी आएगा नरसिंह वर्मा। तो नरसिंह वर्मा को लोग महामल्ल के नाम से जानते थे, ठीक है, महामल्ल। उसने 642 ईस्वी में पुलकेशन द्वितीय को युद्ध में हराया। तो इसने अपने पिता पल्लवों के राजा, कौन था पल्लवों के राजा? महेंद्र वर्मा प्रथम का बदला उसके बेटे नरसिंह वर्मा ने पुलकेशन द्वितीय से युद्ध करके ले लिया, ठीक है। और पल्लवों की राजधानी थी, पल्लव पुलकेशन द्वितीय की राजधानी थी, सॉरी चालुक्यों की राजधानी थी वातापी। वातापी चालुक्यों की राजधानी थी, पुलकेशन द्वितीय की राजधानी थी वातापी। तो इस महेंद्र वर्मा प्रथम के बेटे, क्या नाम है उसका? महेंद्र वर्मा प्रथम के बेटे नरसिंह वर्मा ने पुलकेशन द्वितीय से युद्ध करके उसे युद्ध में हराया और उसकी राजधानी वातापी पर अपना अधिकार कर लिया। समझ में आया आपको? तो राजधानी को इस प्रकार जो है इन्होंने जीता। और परंतु 600 परंतु चालुक्यों ने वापस 655 ईस्वी में अपनी इस हार का बदला नरसिंह वर्मन जीत गया था पहले, फिर वापस चालुक्य आए और चालुक्यों ने अपनी इस हार का बदला लिया। चालुक्य राजा विक्रमादित्य प्रथम ने, ये पुलकेशन द्वितीय का बेटा है विक्रमादित्य, तो चालुक्य राजा विक्रमादित्य ने पल्लव राजा परमेश्वर वर्मा, ये नर, न, ये नरसिंह वर्मा का बेटा है परमेश्वर वर्मा, तो पल्लवों के राजा परमेश्वर वर्मा को इस चालुक्यों के राजा यानी पुलकेशन द्वितीय के बेटे विक्रमादित्य ने पल्लवों के राजा परमेश्वर वर्मा को युद्ध में हराया और पल्लवों की राजधानी थी कांची, उस कांची को अब चालुक्यों ने अपना अधिकार कर लिया है। समझ में आया? समझ में आ रहा है आपको? विक्रमादित्य ने पल्लव राजा परमेश्वर वर्मा को हराया, नरसिंह वर्मा का बेटा है ये, इसको हराया और फिर से पल्लव की राजधानी कांची पर विक्रमादित्य का अधिकार हो गया। किसका अधिकार हो गया? विक्रमादित्य का। प्रारंभ पल्लव राजाओं ने मामूलपुरम, क्योंकि आपने पढ़ा महामल, तो नरसिंह वर्मा को महामल कहते थे, तो इसी के नाम पर महामूलपुरम या महाबलीपुरम नगर की स्थापना की। प्रारंभिक पल्लव राजाओं ने मामूलपुरम मामूलपुरम और महाबलीपुरम नगर की स्थापना की और वहाँ पर पाँच रथ मंदिरों का निर्माण भी करवाया, पाँच रथ मंदिरों का निर्माण करवाया। इस मंदिर के अंदर खास बात यह है कि यहाँ चट्टानों की तराश कर मूर्तियाँ उत्कीर्ण की गई और कांची में भी पल्लव राजाओं ने मंदिर बनवाए और पल्लव पल्लव शासकों में कुछ विष्णु भगवान के मंदिर उपासक थे और कुछ शिव जी को मानने वाले थे पल्लव राजाओं में। तो पल्लव राजाओं के टाइम जो है मंदिर बहुत अच्छी अवस्था में बने हैं, ठीक है।